Hi friends, welcome back to my channel. आज हम संसद के बारे में पढ़ेंगे, जिन्हें Parliament भी कहा जाता है। ब्रिटेन की भूमि संसद की जननी कहलाती है, क्योंकि ब्रिटेन में ही सर्वप्रथम संसद की स्थापना हुई थी, इसलिए इसे संसद की जननी कहते हैं। भारत में संसद भवन का निर्माण कार्य 1921 में प्रारंभ हुआ। भारत में संसद भवन का निर्माण कार्य 1921 में प्रारंभ हुआ था। भारत में संसद भवन के वास्तुकार थे एडविन लुटियंस तथा एडविन लुटियंस के सहायक थे हर्बर्ट बेकर। भारत में संसद भवन का निर्माण कार्य 1921 में प्रारंभ हुआ था। भारत में संसद भवन के निर्माण कार्य के वास्तुकार थे एडविन लुटियंस तथा सहायक थे हर्बर्ट बेकर। संसद भवन का उद्घाटन 18 जनवरी 1927 को तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन ने किया था। संसद भवन का उद्घाटन भारत का 18 जनवरी 1927 को तत्कालीन वायसराय लॉर्ड इरविन ने किया था। संसद का उल्लेख संविधान के भाग पांच और अनुच्छेद 79 में किया गया है। संसद का उल्लेख कौन से भाग में है? संसद संविधान के भाग पांच में और अनुच्छेद 79 में किया गया है और अनुच्छेद 105 में सांसदों के विशेष अधिकार का उल्लेख है। 79 में तो संसद का उल्लेख है और अनुच्छेद 105 में सांसदों के विशेष अधिकार सम्मिलित हैं। अनुच्छेद 120 के अनुसार संसद की कार्यभाषा हिंदी या अंग्रेजी होती है। अनुच्छेद 120 के अनुसार संसद की कार्यभाषा हिंदी और अंग्रेजी होती है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ अड़चास के अनुसार सर्वोच्च और उच्च न्यायालय की भाषा अंग्रेजी होती है। अनुच्छेद 120 के अनुसार तो संसद की कार्यभाषा हिंदी और अंग्रेजी होती है, जबकि अनुच्छेद तीन सौ अड़चास के अनुसार सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट की भाषा अंग्रेजी होती है। अब संसद के सत्र, पहला सत्र होता है बजट सत्र, जो कि फरवरी से मई तक आयोजित होता है और उसके बाद जून में अवकाश होता है। पहला सत्र बजट सत्र फरवरी से मई तक आयोजित होता है और जून में अवकाश होता है। दूसरा सत्र है ग्रीष्मकालीन सत्र, जो कि जुलाई से सितंबर तक आयोजित होता है और अक्टूबर में अवकाश होता है। तीसरा सत्र है शीतकालीन सत्र, जो कि नवंबर से दिसंबर के बीच आयोजित होता है और जनवरी में अवकाश होता है। संसद के दो सत्रों में छह माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। संसद के दो सत्र आयोजित होते हैं, उन्हें छह माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। ग्रीष्मकालीन सत्र या मानसून सत्र वैकल्पिक सत्र माना जाता है, अर्थात इसे आयोजित करना या आयोजित करना अनिवार्य या आवश्यक नहीं होता है। भारत की संसद में कानून निर्माण की प्रक्रिया ब्रिटेन से ली गई है। भारत की संसद में कानून निर्माण की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से ली गई है। अब राज्यसभा और लोकसभा की तुलना, तुलना का आधार राज्यसभा और लोकसभा। अब राज्यसभा के अन्य नाम क्या है? द्वितीय सदन, उच्च सदन, स्थायी सदन, वरिष्ठ जन का सदन, विधानसभा सदस्यों द्वारा निर्वाचित सदन, सतत सदन, कभी भंग न होने वाला सदन, क्योंकि राज्यसभा कभी भी भंग नहीं हो सकती, इसलिए इसे कभी भंग न होने वाला सदन और सतत सदन कहते हैं। उसी तरह लोकसभा के अन्य नाम है जन सदन, उत्तरदायी सदन, अस्थायी सदन, प्रथम सदन, निम्न सदन, लोकप्रिय सदन, सामान्य जन का सदन, प्रत्यक्ष व जनता द्वारा निर्वाचित सदन है लोकसभा के लोकसभा के अन्य नाम।
अब रचना और अनुच्छेद। अब राज्यसभा और लोकसभा का उल्लेख संविधान के भाग पांच में है, राज्यसभा का उल्लेख भाग पांच में है और अनुच्छेद अस्सी में है, जबकि लोकसभा का उल्लेख संविधान के भाग पांच में है और अनुच्छेद इक्यासी में है। संसद का अनुच्छेद कौन सा था? 79। राज्यसभा का अनुच्छेद है 80 और लोकसभा का अनुच्छेद है 81। अब लोकसभा और राज्यसभा के सदनों का कार्यकाल कितना होता है? राज्यसभा एक स्थायी सदन है जो कभी भी भंग नहीं होता है, जबकि लोकसभा प्रथम अधिवेशन या बैठक से पांच वर्ष तक लोकसभा का कार्यकाल होता है। राज्यसभा तो कभी भंग नहीं होती, इसलिए यह एक स्थायी सदन है, जबकि लोकसभा का कार्यकाल होता है प्रथम अधिवेशन या बैठक से पांच वर्ष तक। अब राज्यसभा और लोकसभा के सदस्यों की संख्या कितनी होती है? राज्यसभा के सदस्यों की अधिकतम संख्या होती है 250, वर्तमान में है 245। राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत सदस्य राज्यसभा में कितने होते हैं? 12, केंद्र शासित प्रदेशों से 4, राज्यों से दो सौ उनतीस। अतः राज्यों से आते हैं दो सौ उनतीस प्लस केंद्र शासित प्रदेशों से 4 प्लस राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत 12, तो अभी वर्तमान में है 245। उसी प्रकार लोकसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या होती है पाँच सौ बावन, वर्तमान में है 545। राज्यों से अधिकतम सदस्य संख्या 530 होती है, केंद्र शासित प्रदेशों से अधिकतम 20 और मनोनीत आंग्ल इंडियन राष्ट्रपति द्वारा कितने होते हैं? 2। तो अभी वर्तमान में 530 तो हैं राज्यों से, प्लस 13 है केंद्र शासित प्रदेशों से, प्लस 2 राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत, तो अभी वर्तमान में है 545। अब राज्यों से राज्यसभा में सर्वाधिक संख्या वाले राज्य कौन से हैं? सदस्यों की संख्या वाले सर्वाधिक राज्य। अब राज्यसभा में सदस्यों की सर्वाधिक संख्या वाले राज्य हैं उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान। उत्तर प्रदेश में सदस्यों की संख्या है राज्यसभा की 31, महाराष्ट्र में 19 और राजस्थान में है 10। और उसी प्रकार लोकसभा में सदस्यों की संख्या वाले सर्वाधिक राज्य हैं उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और राजस्थान। जो राज्यसभा में थे वही लोकसभा में है। उत्तर प्रदेश में है 80, महाराष्ट्र में है 48 और राजस्थान में है 25। राजस्थान से लोकसभा में 25 सांसद जाते हैं और राजस्थान में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के सदस्यों की आरक्षण संख्या है अनुसूचित जाति के लिए तो है 4 और अनुसूचित जनजाति के लिए 3। लोकसभा में 545 सदस्यों में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का आरक्षण क्या है? अनुसूचित जाति के लिए तो है 84 और अनुसूचित जनजाति के लिए है 47। 545 में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति का आरक्षण क्या है? अनुसूचित जाति के लिए तो है 84 सदस्य संख्या निर्धारित है और अनुसूचित जनजाति के लिए है 47। जबकि राज्यसभा में अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षण का प्रावधान नहीं है। आरंभ में राज्यसभा के सदस्यों का निर्धारण शलाका पद्धति अर्थात लॉटरी सिस्टम के द्वारा किया गया था। कौन सी पद्धति के द्वारा? आरंभ में राज्यसभा के सदस्यों का निर्धारण शलाका पद्धति अर्थात लॉटरी सिस्टम के द्वारा किया गया था।
राज्यसभा के सदस्यता के लिए न्यूनतम आयु क्या होती है? राज्यसभा के सदस्यों के लिए तीस वर्ष होती है, जबकि लोकसभा के सदस्यों के लिए सदस्यता के लिए न्यूनतम उम्र क्या होती है? पच्चीस वर्ष। राज्यसभा के सदस्यों के लिए न्यूनतम आयु क्या होती है? सदस्यता के लिए तीस वर्ष, जबकि लोकसभा के लिए क्या होती है? पच्चीस वर्ष। अब राज्यसभा और लोकसभा के सदस्यों का चुनाव कैसे किया जाता है? राज्यों की विधानसभा के सदस्यों द्वारा चुनाव अर्थात अप्रत्यक्ष चुनाव और लोकसभा के सदस्यों का चुनाव जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से प्रत्यक्ष चुनाव। अब राज्यसभा और लोकसभा के सदस्यों को शपथ कौन दिलाता है? राज्यसभा के सदस्यों को अनुच्छेद निन्यानवे के तहत राष्ट्रपति द्वारा या राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त व्यक्ति द्वारा शपथ दिलाई जाती है। उसी तरह लोकसभा के सदस्यों को अनुच्छेद निन्यानवे के तहत राष्ट्रपति या राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त व्यक्ति द्वारा शपथ दिलाई जाती है। अब राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल और लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल क्या होता है? राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है शपथ ग्रहण से छह वर्ष तक, जबकि लोकसभा के सदस्यों का कार्यकाल होता है शपथ ग्रहण से पांच वर्ष तक। राज्यसभा में प्रत्येक दो वर्ष बाद राज्यसभा के एक बटे तीन सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं, जिनका कार्यकाल छह वर्ष पूरा हो चुका हो। प्रत्येक दो वर्ष बाद राज्यसभा के कितने सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं? एक बटे तीन सदस्य सेवानिवृत्त हो जाते हैं। और वे कौन होते हैं? जिनका कार्यकाल छह वर्ष पूरा हो चुका हो, वे सदस्य एक बटे तीन सदस्य दो वर्ष बाद सेवानिवृत्त हो जाते हैं। अब राज्यसभा के सदस्यों और लोकसभा के सदस्यों द्वारा त्यागपत्र किसे दिया जाता है? राज्यसभा के सदस्यों द्वारा त्यागपत्र सभापति को दिया जाता है, जबकि लोकसभा के सदस्यों द्वारा त्यागपत्र लोकसभा अध्यक्ष को दिया जाता है। अब राज्यसभा और लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, लोक राज्यसभा का अध्यक्ष कौन होता है? राज्यसभा का पदेन सभापति उपराष्ट्रपति होता है। राज्यसभा के अध्यक्ष को सभापति कहते हैं, इसलिए राज्यसभा का सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। और उपाध्यक्ष कौन होता है? उपसभापति। उसी तरह लोकसभा का अध्यक्ष स्पीकर कहलाता है और लोकसभा का उपाध्यक्ष डिप्टी स्पीकर कहलाता है। अब राज्यसभा और लोकसभा के अध्यक्ष पद के लिए और उपाध्यक्ष पद के लिए न्यूनतम उम्र क्या होती है? राज्यसभा के सभापति के लिए न्यूनतम उम्र है पैंतीस वर्ष, जबकि राज्यसभा के सदस्यों के सदस्यता के लिए न्यूनतम उम्र क्या है? तीस वर्ष। राज्यसभा के सभापति के लिए उम्र है पैंतीस वर्ष, जबकि राज्यसभा के सदस्यों के लिए उम्र क्या थी? तीस वर्ष। और उपसभापति के लिए उम्र क्या है? तीस वर्ष। और लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष दोनों के लिए उम्र क्या है? पच्चीस वर्ष। अब अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव कैसे होता है? राज्यसभा के सभापति का चुनाव उपराष्ट्रपति के रूप में होता है और उपसभापति राज्यसभा सदस्यों द्वारा अपने में से ही चुना जाता है। राज्यसभा के सभापति का चुनाव किसमें किस रूप में होता है? उपराष्ट्रपति के रूप में होता है, जबकि उपसभापति राज्यसभा सदस्यों द्वारा अपने में से ही चुना जाता है। उसी तरह लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष का चुनाव भी लोकसभा सदस्यों द्वारा अपने में से ही होता है। और राज्यसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष को शपथ कौन दिलाता है? राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ लेता है, इसलिए सभापति पद की शपथ नहीं लेगा, क्योंकि राज्यसभा का सभापति पहले उपराष्ट्रपति होता है तो उपराष्ट्रपति के रूप में शपथ ले चुका होता है, इसलिए सभापति पद की अलग से शपथ नहीं लेता है। उसी प्रकार उपसभापति भी राज्यसभा उपसभापति भी राज्यसभा के सदस्य के रूप में पहले शपथ ले चुका होता है, इसलिए उपसभापति पद की अलग से शपथ नहीं लेता है। उसी प्रकार लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष भी अपने पद की शपथ नहीं लेते हैं, क्योंकि वे लोकसभा सदस्य के रूप में पहले ही शपथ ले चुके होते हैं। अब राज्यसभा और लोकसभा के अध्यक्ष का कार्यकाल कितना होता है? राज्यसभा और लोकसभा के अध्यक्ष का कार्यकाल होता है पद ग्रहण से पांच वर्ष। दोनों का कार्यकाल क्या होता है? पद ग्रहण से पांच वर्ष। अब राज्यसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसे देते हैं? अब राज्यसभा का सभापति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति के रूप में राष्ट्रपति को देता है। राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति होता है तो उपराष्ट्रपति अपना त्यागपत्र किसे देगा? राष्ट्रपति को। इसलिए राज्यसभा का सभापति अपना त्यागपत्र उपराष्ट्रपति के रूप में राष्ट्रपति को देता है और उपसभापति अपना त्यागपत्र सभापति को देता है। और जबकि लोकसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष अपना त्यागपत्र एक दूसरे को देंगे। लोकसभा अध्यक्ष त्यागपत्र किसे देगा? उपाध्यक्ष को। और उपाध्यक्ष किसे देगा? लोकसभा अध्यक्ष को। अब राज्यसभा के अध्यक्ष और लोकसभा के अध्यक्ष को पद से कैसे हटाया जा सकता है? सभापति को, राज्यसभा के सभापति को तो उपराष्ट्रपति के रूप में हटाएंगे। उपराष्ट्रपति के रूप में कैसे हटाएंगे? राज्यसभा के साधारण बहुमत और लोकसभा की सहमति से सभापति को उपराष्ट्रपति के रूप में हटाया जाता है। राज्यसभा के साधारण बहुमत और लोकसभा की सहमति से सभापति को उपराष्ट्रपति के रूप में हटाया जाता है। और उपसभापति को कैसे हटाएंगे? राज्यसभा सदस्यों द्वारा साधारण बहुमत से उपसभापति को हटाया जाता है। अब लोकसभा अध्यक्ष को कैसे हटाएंगे पद से? लोकसभा सदस्यों द्वारा साधारण बहुमत से। उसी प्रकार लोकसभा उपाध्यक्ष को भी लोकसभा सदस्यों द्वारा साधारण बहुमत से हटाया जाएगा। और अब अध्यक्ष व उपाध्यक्ष की अनुपस्थिति में कार्यवाहक अध्यक्ष व उपाध्यक्ष, अगर लोकसभा का और राज्यसभा का अध्यक्ष व उपाध्यक्ष अनुपस्थित है तो कार्यवाहक अध्यक्ष कौन होगा? अब राज्यसभा का सभापति का पद अगर रिक्त है तो कार्यवाहक सभापति कौन बनेगा? उपसभापति। सभापति का पद रिक्त में रिक्त है तो कार्यवाहक सभापति बनेगा उपसभापति। अगर उपसभापति का पद भी रिक्त है तो कार्यवाहक सभापति कौन बनेगा? राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त राज्यसभा सदस्य। उसी प्रकार लोकसभा अध्यक्ष की पद रिक्ति में अगर लोकसभा का अध्यक्ष का पद रिक्त है तो कार्यवाहक अध्यक्ष बनेगा उपाध्यक्ष, और उपाध्यक्ष का पद भी रिक्त है तो कार्यवाहक अध्यक्ष कौन बनेगा? राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त लोकसभा सदस्य। अब दूसरी कंडीशन क्या है? सभापति की अनुपस्थिति में। पहली कंडीशन क्या थी? सभापति का पद रिक्त हो। अब क्या कंडीशन है? सभापति की अनुपस्थिति में।
अगर सभापति किसी कारण से बीमार हैं, कार्य करने में असमर्थ हैं और अनुपस्थित हैं तो कार्यवाहक सभापति बनेगा उपसभापति, और उपसभापति भी अनुपस्थित हैं तो उस स्थिति में राज्यसभा सदस्य, राज्यसभा द्वारा अपने में से ही किसी सदस्य को कार्यवाहक सभापति बनाया जाएगा। यहाँ पर क्या कंडीशन थी? सभापति का पद रिक्त हो और उपसभापति पद भी, उपसभापति का पद भी रिक्त हो तो कार्यवाहक सभापति बनेगा राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त राज्यसभा सदस्य। और यहाँ है सभापति अनुपस्थित हो तो कार्यवाहक सभापति बनेगा उपसभापति, और उपसभापति भी अनुपस्थित हैं तो राज्यसभा द्वारा अपने में से ही किसी सदस्य को कार्यवाहक सभापति बनाया जाएगा। यही कंडीशन लोकसभा अध्यक्ष की अनुपस्थिति में भी लागू होती है। लोकसभा अध्यक्ष अनुपस्थित हैं तो कार्यवाहक अध्यक्ष उपाध्यक्ष बनेगा, और उपाध्यक्ष भी अनुपस्थित हैं तो लोकसभा द्वारा अपने में से ही किसी सदस्य को कार्यवाहक सभा, कार्यवाहक अध्यक्ष बनाया जाएगा। अब भारत की संसद में कानून निर्माण की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? ब्रिटेन से ली गई है। कानून निर्माण की प्रक्रिया के दौरान तीन वाचन होते हैं। कानून निर्माण की प्रक्रिया के दौरान तीन वाचन होते हैं। संयुक्त बैठक। संयुक्त बैठक अनुच्छेद 108 के तहत लोकसभा और राज्यसभा में साधारण विधेयक पर मतभेद होने पर राष्ट्रपति द्वारा संयुक्त बैठक बुलाई जाती है। किस विधेयक पर मतभेद होने पर? साधारण विधेयक पर, साधारण विधेयक पर मतभेद होने पर अनुच्छेद 108 के तहत लोकसभा और राज्यसभा की संयुक्त बैठक राष्ट्रपति द्वारा बुलाई जाती है। किसके द्वारा आयोजन किया जाता है? राष्ट्रपति द्वारा। और संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। अगर लोकसभा अध्यक्ष अनुपस्थित है तो कौन करेगा? लोकसभा उपाध्यक्ष। अगर ये दोनों अनुपस्थित है तो कौन करेगा? राज्यसभा का उपसभापति। संयुक्त बैठक धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक पर नहीं बुलाई जाती है। संयुक्त बैठक धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक पर नहीं बुलाई जाती हैं। अब तक संसद के, अब तक संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कुल तीन बार हुई है। अब तक संसद के दोनों सदनों की बैठक कुल कितनी बार हुई है? तीन बार हुई है। पहली बार कब हुई थी? 1961 में दहेज कानून पर संयुक्त बैठक हुई थी। उस समय लोकसभा के अध्यक्ष थे अनंत शयनम अयंगर। पहली बैठक संयुक्त बैठक कितनी कब हुई थी? 1961 में हुई थी दहेज कानून पर। उस समय लोकसभा के अध्यक्ष थे अनंत शयनम अयंगर। दूसरी बार हुई थी 1978 में बैंकिंग सुधार बैंकिंग सुधार पर हुई थी। उस समय लोकसभा के अध्यक्ष थे के एस हेगड़े। तीसरी बार हुई थी 2002 में आतंक निरोधी अध्यादेश पर। उस समय लोकसभा अध्यक्ष थे मनोहर जोशी। तो अब तक संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कुल तीन बार हुई है। तीनों संयुक्त बैठकों में उपस्थित होने वाले एकमात्र व्यक्ति कौन थे? अटल बिहारी वाजपेयी। तीनों संयुक्त बैठकों में उपस्थित होने वाले एकमात्र व्यक्ति थे अटल बिहारी वाजपेयी। अब भारत की संसद की कार्यप्रणाली।
धन विधेयक, वित्त विधेयक, साधारण विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक। धन विधेयक और वित्त विधेयक ये दोनों विधेयक केवल लोकसभा में ही रखे जा सकते हैं। लोकसभा में कौन से विधेयक रखे जा सकते हैं? केवल धन विधेयक और वित्त विधेयक केवल लोकसभा में ही रखे जा सकते हैं, जबकि साधारण विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक ये दोनों लोकसभा और राज्यसभा में किसी में भी रखे जा सकते हैं और संयुक्त बैठक धन विधेयक और संविधान संशोधन विधेयक पर नहीं बुलाई जाती है। अब धन विधेयक और वित्त विधेयक क्या है? धन विधेयक तो है कर लगाना, कर बढ़ाना, कर कम करना, जबकि वित्त विधेयक क्या है? आगामी वर्ष के लिए विभागों द्वारा मांगी गई अनुदान की राशि वित्त विधेयक के अंतर्गत आती है। धन विधेयक में निर्णयकर्ता लोकसभा अध्यक्ष होता है, अर्थात कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? लोकसभा अध्यक्ष। राज्यसभा चौदह दिन तक धन विधेयक को रोक सकती है, उसके बाद इसे राज्यसभा से पारित मान लिया जाता है। अगर अनुमति नहीं दे तो भी राज्यसभा से चौदह दिन बाद धन विधेयक पारित मान लिया जाता है। धन विधेयक पर संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जाती है, जबकि राज्यसभा वित्त विधेयक को छह माह तक रोक सकती है। राज्यसभा धन विधेयक को तो चौदह दिन तक रोक सकती है, जबकि राज्यसभा वित्त विधेयक को छह माह तक रोक सकती है। वित्त विधेयक पर संयुक्त बैठक बुलाई जा सकती है, जबकि धन विधेयक पर संयुक्त बैठक नहीं बुलाई जा सकती। अब भारत की संसद में दोनों सदनों में कार्यवाही संचालन के दौरान 11 से 12 बजे का समय प्रश्नकाल कहलाता है। कितने से कितने बजे का समय प्रश्नकाल कहलाता है? 11 से 12 बजे का समय प्रश्नकाल कहलाता है। प्रश्नकाल के दौरान तीन प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। तारांकित प्रश्न, इसके उत्तर मौखिक होते हैं, इसमें पूरक प्रश्न भी शामिल होते हैं। दूसरा है अतारांकित प्रश्न, इसके उत्तर लिखित होते हैं, इसमें पूरक प्रश्न नहीं होते हैं। तीसरा प्रश्न है अल्प सूचनात्मक प्रश्न, इसके उत्तर आवश्यकता अनुसार लिखित या मौखिक होते हैं। अल्प सूचनात्मक प्रश्न में सार्वजनिक महत्व के अविलंबनीय प्रश्न होते हैं। और 12 से 1 बजे का समय क्या कहलाता है? शून्यकाल कहलाता है। जबकि 11 से 12 बजे का समय क्या कहलाता था? प्रश्नकाल कहला रहा था। अब 12 से 1 बजे का समय शून्यकाल कहलाता है। प्रश्नकाल का समय कम रहने के कारण शून्यकाल की शुरुआत हुई। शून्यकाल की शुरुआत कब हुई? शून्यकाल की शुरुआत हुई उन्नीस सौ बासठ में शून्यकाल राज्यसभा से राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वारा आरंभ किया गया। इसके बाद यह लोकसभा में आया। अब शून्यकाल का प्रारंभ हुआ उन्नीस सौ बासठ में राज्यसभा से राष्ट्रपति सर्वपल्ली राधाकृष्णन द्वारा प्रारंभ किया गया शून्यकाल। अब शून्यकाल की परंपरा भारत की संसद द्वारा प्रारंभ की गई। शून्यकाल की परंपरा किस संसद द्वारा प्रारंभ की गई? भारत की संसद द्वारा प्रारंभ की गई। एक से पांच बजे के दौरान कानून निर्माण का कार्य पूरा होता है। पांच से साढ़े पांच बजे के दौरान का समय आधे घंटे की चर्चा का समय कहलाता है। इस आधे घंटे के दौरान प्रश्नकाल के दौरान छूटे गए महत्वपूर्ण प्रश्नों पर चर्चा करवाई जाती है। अब प्रश्नकाल कब से कब तक था? ग्यारह से बारह बजे तक प्रश्नकाल था। बारह से एक बजे तक शून्यकाल, एक से पांच बजे तक कानून निर्माण की प्रक्रिया का कार्य पूरा होता है, जबकि पांच से साढ़े पांच बजे के दौरान आधे घंटे की चर्चा का समय होता है।
लोकसभा में शून्यकाल तीन दिन होता है, सोमवार, बुधवार और शुक्रवार, जबकि राज्यसभा में शून्यकाल सप्ताह का कोई भी एक दिन होता है। आपातकाल में लोकसभा की अवधि एक वर्ष तक के लिए बढ़ाई जा सकती है, अर्थात पांच वर्ष की अवधि होती है लोकसभा की, और ये आपातकाल के दौरान एक वर्ष तक के लिए बढ़ाई जा सकती है, अर्थात छह वर्ष की जा सकती हैं। अब सदनों की वर्ष में कम कम से कम दो बैठकें अनिवार्य होती हैं। दो बैठकों में अधिकतम अंतराल कितना होता है? छह माह होता है। प्रथम बार लोकसभा 1970 में भंग हुई थी, जो कौन सी लोकसभा थी? चौथी लोकसभा थी। प्रथम बार लोकसभा 1970 में भंग हुई थी, जो चौथी लोकसभा थी। अब सदनों की गणपूर्ति, सदनों की गणपूर्ति कुल सदस्य संख्या का एक बटे दस, अर्थात लोकसभा और राज्यसभा की बैठक के लिए न्यूनतम सदस्य संख्या कितनी होती है? कुल सदस्य संख्या का एक बटे दस। लोकसभा में अधिकतम संख्या 545, अब 545 सदस्य संख्या का एक बटे दस अर्थात पचपन। और राज्यसभा के लिए क्या आएगा? राज्यसभा की सदस्य संख्या कितनी है वर्तमान में? 245 बटे हुए कुल सदस्य संख्या का एक बटे दस बराबर पच्चीस। गणपूर्ति नहीं होने पर अध्यक्ष या सभापति बैठक को स्थगित कर सकता है। अब लोकसभा में विपक्ष के दल का दर्जा प्राप्त करने के लिए भी कुल सीटों का एक बटे दस भाग जीतना आवश्यक है। अब लोकसभा में विपक्ष के दल का दर्जा प्राप्त करना है तो कुल सीटों का एक बटे दस भाग जीतना आवश्यक है, अर्थात लोकसभा में अधिकतम सीटें कितनी है वर्तमान में? 545, उसका एक बटे दस कितना होता है? पचपन सीटें, अर्थात विपक्ष के दल का दर्जा प्राप्त करने के लिए पचपन सीटें जीतना आवश्यक है, एक बटे दस भाग जीतना आवश्यक है। अब राज्यसभा की शक्तियां कौन कौन सी हैं? अनुच्छेद 67 के तहत साधारण बहुमत से उपराष्ट्रपति को हटाने की पहल राज्यसभा ही कर सकती है। किस अनुच्छेद के तहत? अनुच्छेद 67 के तहत साधारण बहुमत से उपराष्ट्रपति को हटाने की पहल राज्यसभा ही कर सकती है। अनुच्छेद दो सौ उनपचास के तहत राष्ट्रीय हित में राज्य सूची के किसी विषय पर कानून बनाने के लिए राज्यसभा केंद्र को प्राधिकृत कर सकती है। किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 249। अब आर्टिकल 312 के तहत राज्यसभा द्वारा अखिल भारतीय सेवाओं का सर्जन या किसी सेवा को राज्यसभा द्वारा अखिल भारतीय सेवा का दर्जा दिया जा सकता है। किस आर्टिकल के तहत? आर्टिकल 312। अगर आपको हमारी पोस्ट पसंद आई हो तो हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Thank you.